विकी कोशिल, फातिमा सनाशेक और सान्या मलहुत्रा की अपकमिंग फिल्म सैम बहादूर साल 2023 की मोस्ट अवेटिद फिल्मों में से एक है मेगना गुलजार ने इस फिल्म का डायरेक्शन किया है फिल्म को लेकर काफी बस बना हुआ है और फैन्स इसकी रिलीज का बेस सब्री से इंतिसार कर रहे है वही मेकल्स ने फैन्स की एकसाल्टमेंट को बढ़ाते हुए सैम बहादूर का एक और नया गाना रिलीज कर दिया है इसके पहले रगो में देश भक्ति का जोज बढ़ाने वाला सौंग बढ़ते चलो रिलीज किया गया था सैम भादूर का न्यू सौंग रबका बंद आज रिलीज किया गया है ये गाना भी काफी जोष से भरा हुआ है नए सांग में विकी कौष्रल सैम माने सॉक की किरदार में काफी दमदार लग रहे हैं मुझिक विडियो सेम माने कौष्ट की लाइफ की जhosलक दिखाए गई है ये गाना सैम माने कौष्ट की ताकत साहस अध्रिन संकल्प को दिखाता है विकी कॉशल ने रब का बंदा का म्यूजिक विडियो शेर करते हुए लिखा A force of strength, a great soldier in every sense रब का बंदा है ये, सब का बंदा है ये, बंदा सौंग आ उताओ साम भादुर इन सिनेमाज on 1st December 2022 बता देक साम भादुर के new inspiring track को शंकर महादेव ने गाया है वहीं गुलजार ने गीत लिखा है, यूजिक लोग प्रिय संगीत तिगडी शंकर एहसान लोग द्वारा तियार किया गया है आपको बता दे कि सैम भादुर भारत के पहले फील मार्शल सैरे प्राक्रमी सैम महानुक शौक की लाइफ पर बेज़ है फिल्म में विकी कोशल ने सैम मानेशौक का किरदार निभाया है ये फिल्म मिलिटरिल लजन की लाइफ और उनकी वीड़ा और नेतरत्व की कहाने दिखाती है सैम भादुर में इंद्रा गांधी के रूप में पातिमा सनाव शेक और सैम मानेशौक की पत्नी सीलू की रूप में सान्य अमल होत्रा नजर आएंगी ये फिल्म एक दिसंबर को सिनिमा घरों में रिलीज होगी इसकी टककर रन्वीर कपूर और रश्मिका मंदाना की आने वाली फिल्म एनिमल से होने वाली है